Hello everyone, आप सभी का स्वागत है दोस्तों। BCCI ने एक बहुत ही बड़ा अपडेट दिया दोस्तों डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन से लेकर दोस्तों ये बड़े अपडेट है दोस्तों, मथुरा डिस्ट्रिक्ट से लेकर पटना डिस्ट्रिक्ट से लेकर और भी बड़े अपडेट है दोस्तों आपके एसोसिएशन से। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा और दोस्तों वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को जरूर Subscribe कर लीजिएगा ताकि जैसे ही कोई notification आए आपके स्टेट से, आपके डिस्ट्रिक्ट से कोई भी ट्रायल्स का notification आए तो सबसे पहले आपको इस चैनल पर मिल जाते हैं। तो दोस्तों चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। दोस्तों जो पहला अपडेट आ रहा है मथुरा के डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन से, अंडर 14 का जो दोस्तों ट्रायल प्रोसेस था वो चल रहा दोस्तों। यहाँ पे जो एक स्टेडियम है दोस्तों चंद्रलोक क्रिकेट स्टेडियम, इसमें चल रहा है दोस्तों। और आप जान सकते हैं आज इनकी फाइनल लिस्ट भी आ जाएगी अंडर 14 की मथुरा क्रिकेट एसोसिएशन से। दोस्तों जो दूसरा जो सबसे बड़ा अपडेट आ रहा है वो पटना क्रिकेट एसोसिएशन से दोस्तों CK Nayudu Trophy के लिए 4 प्लेयर्स का लिस्ट जारी कर दिया है, जो प्लेयर्स ट्रायल देंगे और ट्रायल में सेलेक्ट होंगे CK Nayudu Trophy के लिए। दोस्तों ये बहुत बड़ी अपडेट है। CK Nayudu Trophy होने वाला जनवरी में स्टार्ट होगा और इसके लिए बहुत ही बड़ा अवसर है दोस्तों यंग टैलेंटेड प्लेयर्स को मौका दिखाने का CK Nayudu जैसे ट्रॉफी में। तो अभी बिहार से बड़ी अपडेट आ रही है, उसके बाद अलग अलग स्टेट से जैसे भी अपडेट आएंगे आपको इस चैनल पर मिल जाएगा। दोस्तों वहीं अगर हम बात करें एशिया कप को लेकर दोस्तों अंडर 19 का टीम का ऐलान कर दिया गया है। दोस्तों एशिया कप अंडर 19 युवाओं को एक बहुत ही बड़ा मौका देता है, जो कि हर छोटे शहर से बड़े शहर से प्लेयर्स आते हैं और इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं। 20 प्लेयर का सिलेक्शन किया गया है और वहीं पे 4 ऐसे प्लेयर हैं जो स्टैंड बाय में रखे गए हैं दोस्तों। इस बार एशिया कप होने वाला है, उसके बाद इंडिया का सिलेक्शन किया जाएगा वर्ल्ड कप के लिए, क्योंकि इस साल जो आने वाला 2022 है उसमें वर्ल्ड कप भी होना है। तो ये बहुत बड़ी अपडेट है दोस्तों। ऐसा ही अपडेट आप सभी को इस चैनल पर मिलते रहेंगे दोस्तों। जैसे कोई अपडेट आएगा आपके एसोसिएशन से, आपके डिस्ट्रिक्ट से, आपके स्टेट से, आपको इस चैनल पर मिल जाएगा। तो चैनल को कर लीजिए Subscribe और वीडियो को कर लीजिए Like. जय हिंद दोस्तों, ऑल the best.